नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। आज बहुत ही महत्वपूर्ण प्रकरण है शून्य की अवधारणा। आज हम इसको समझेंगे कि शून्य की अवधारणा क्या होती है, शून्य कैसे आता है, शून्य का हमारे गणित में क्या महत्व है। एक कहानी के माध्यम से समझते हैं। राजू ने सेब पेड़ से तोड़े चार, देखिए चार तोड़े, एक सेब गिर गया सड़क पर। ये देखिए उसने चार तोड़े थे लेकिन एक कहाँ हो गया, एक गिर गया सड़क पर। राजू के बचे सेब कितने? तीन। चार में से एक गया तीन, क्योंकि एक सेब कहाँ गिर गया? सड़क पर। आगे देखिए कहानी में क्या होता है, एक सेब बंदर ने उठा लिया। जो तीन सेब थे उसमें से एक बंदर देखो उठा के बैठ गया राजू के, तो उसके पास कितने बचे अपने राजू के पास बचे दो सेब। एक सेब अपने भाई को दे दिया, दो में से एक गया एक, तो बचा कितना सेब? एक। तो राजू के पास कितना सेब बचा? एक। आगे देखिए, राजू ने बचे एक सेब को स्वयं खा लिया। देखिए राजू को भूख लगी और उसने अपना सेब को खा लिया, तो एक में से एक गया। राजू के पास अब कितने सेब बचे? कुछ नहीं, अर्थात शून्य। जब हमारे पास कुछ नहीं होता है तो हम उसे क्या कहते हैं? शून्य। शून्य को जीरो ऐसे लिखा जाता है, गोल। तीन में अगर हम शून्य जोड़ेंगे तो हमें तीन ही प्राप्त होगा, अर्थात किसी भी संख्या के साथ यदि शून्य को जोड़ा जाए तो वही संख्या प्राप्त होगी।
जैसे चार।
चार टॉफ़ी में यदि हमने शून्य जोड़ा तो कितनी प्राप्त हुई? चार टॉफ़ियाँ। और तीन गुब्बारों में शून्य जोड़ा तो हमें कितने गुब्बारे प्राप्त हुए? तीन गुब्बारे। इसी तरह से पाँच माइनस शून्य बराबर पाँच, यानी पाँच में से शून्य घटाया तो हमें पाँच प्राप्त हुआ। किसी भी संख्या व वस्तु में से यदि शून्य घटाते हैं तो कुछ भी कम नहीं होता है, वही संख्या प्राप्त होती है। उदाहरण के लिए तीन ट्रॉफी में से हमने शून्य घटाया तो कितना प्राप्त हुआ? तीन ही। चार मुर्गियों में से शून्य घटाया तो हमें कितना प्राप्त हुआ? चार मुर्गियाँ, यानी कुछ भी कम नहीं हुआ। अब देखिए दो अंगूर में से दो अंगूर घटाए तो क्या मिला हमें? शून्य। चार कार में से चार कार घटाई तो हमें क्या मिला? शून्य। दो छतरी में से दो छतरी घटाई तो मिला शून्य। इस तरह से हमने समझा कि शून्य यदि किसी भी संख्या में जोड़ा जाए तो हमें वही संख्या प्राप्त होती है, उसमें कुछ बढ़ता नहीं। यदि घटाया जाए तो वही संख्या प्राप्त होती है, उसमें से कुछ कम नहीं होता है। बिना शून्य के हमारा अंक गणित अधूरा है। यह वीडियो छोटे बच्चों को शून्य की अवधारणा बताने के लिए बहुत ही उपयोगी है। यदि आपको अच्छा लगे तो please like, subscribe and share. Thank you.